देश की राजधाने दिल्ली में नाबालिक लड़कियों को बेशने का गौरक धंदा अभी भी तेजी से फलफुल रहा है। इस बात की जानकारी मिली जिसके बाद उन्होंने दिल्ली पुलिस और एंसी पीसी आर की टीम के साथ उस घर में छापेमारी की जहां प्लेस्मेंट एजनसी के नाम पर नाबालिक लड़कियों को बेचने का गौरक धंदा चुलाय जो रहा था। और पुलिस ने आरोपी को धर्द पूचा। तो कहा के रहने वाले वाले अच्छा आप लोग यहां क्या काम करते हैं? हा जी क्या काम करते हुआ हो निधक करते हैं किशलवि के सावके मुलता है जैसे चिनको काम कि सबस्गारिय एस तो、 चिंतुन को दर सब कलते है जो भॉर का से छाड़क तर बरता मुदिया । और ट जेले बायकी जिनको खानाता हो ज़के शाल है, जजा समस्या गानोर करता है मैं पंआ से कमसुग रम लूग nah तो मैं साल है, सांट मैं इसक हो लिगी कितने उसकी कना सट ट는데roc真的 है औरही जाए रॉटहल है, कितने लड़गी यह काम लज्ती है आपके साथ में राद में रुखती है तो कितना लेता है तो कितना ये रे बाद फिर भी वीश पच्छी साल में कितना सौबच्छी तो ले आता हो इसा है कि अध्यां तो अध्यां मतलग नाम बताओ ना एजेंट जो है कितने हैं जो नाम बताओ पुड़े नहीं है तो कितने लोग होंगे अजेंट में पंद्रा बीस-पचीश एजेंट हैं उनसे तुम लड़की खरीटे हों उसके बाद अभी तो कितने साल तो ये काम कर रहे हो हमारे तो जावा साल नहीं हुआ अच्छा अभी तक कितने लड़कियों को सफ्लाई की हो आपने अभी तो जाव चला एक लड़की को बेचने के कितना पैसे लेते हो अप पिछे से कितना लेते हो आप पिछे से कितना लेते हो अच्छा चालिस लेते तीस एजेंट को देते दस तुम्हारे पास अजय को कोई को देता होंगे को नहीं है जी सर क्या नम है आपका जी मेरा नम मनीश शर्मा है मनी जी क्या सुचना मिली थी देखिए हमारे पास आज सुबहें कहीं से कोई इंफर्मिशन आई थी तो उस इंफर्मिशन के आधार पर हमने इस सुचना तुरंत जो है एंसी पीशियार के चेयर परकां प्रियंग कानुंगु साहब को दी तो प्रियंग कानुंगु साहब ने तुरंत एक टीम गठित करी और उनके नेतर्त में आज हम लोग यहां पहुंचे परस्वाने में और लोकल पुलिस एंटी हुमन ट्राफिक यूनिट के ने सहयोग से यहां से तस लड़कियों को रेस्क्यू कराया और पुलिस ने चार अच्छे काम और अच्छे बेतन का लालज दे करके यहां लाया गया क्या लग रहा है कि उसे बात हुई थी तो उनका कुछ कहना और है कि यहां लड़कियों को वहां से खरीद के लिए आकर यहां बेचते थे जैसा कि आपने भी अपने वीडियो में देखा आप से बात करि करते हैं कि माबाप को पुछ एड़वांसिस पैसा दे करके और उनको कहते हैं कि तुम्हारी लड़की बहुत अच्छा काम करेगी जो बहुत अच्छी तनका मिलेगी उसको हमारे साथ दिल्ली भेंदो विचारे वो उसके बहला कर भुशला कर उनकी लड़कों को समझ नही जो आपने बताया कि दस लड़की है क्या क्या उमर रही होगी सबसे चुड़ी जो बच्ची मैंने देखा कि नौ साल की है और बाकी कुछ बच्ची 12-13-14 साल की उसमें अभी तक पुलिस के क्या करवा ही रहा सब अभी तो लोकल पुलिस आई है और इसके बाद वो लड़क मेडिकल कराई और इसके बाद किसी होम में CW से के और पर उनको होम में भीजा जाएगा और बच्पन बचावान दूरों का क्या क्या है इसमें साब से बात हुई तो उन्हें क्या स्वासन दिया नहीं मेरी सब्सक्राइब कोई वात ने भी जी है